स्वागत है साथियों, drishti क्विक बुक के समरी लेक्चर में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं sher shah soori. तो sher शाह सूरी का जो क्रम है, हमने देखा कि हुमायूं के शासनकाल के दौरान ही आता है, वो परास्त करके सत्ता पर काबिज होता है और 1540 से 1545 तक का उसका शासनकाल है। ये सूर और राजवंश का शासन था। इसके बचपन का नाम देखें तो फरीद खां। और चूँकि जब वह सत्ता में आता है तो दक्षिण बिहार के सूबेदार बहार खां लोहानी के यहाँ नियुक्त हुआ था और उसी ने इसे शेर खां की उपाधि दी थी क्योंकि इसने एक शेर को मार डाला था। आप इसके युद्धों के क्रम में देखेंगे तो 1528-29 में जो इसका युद्ध हुआ, इसमें ये थोड़ा अपने कूटनीतिक तौर पे ये बदलता है। जैसे 1528 में चंदेरी का युद्ध होता है तो वह बाबर की सेना में शामिल हुआ और मुग़लों के साथ लड़ा। तो आप देखिए जिनके खिलाफ वो लड़ता है पहले वो उन्हीं की सेना में शामिल था, मुग़लों की सेना में, चंदेरी के युद्ध में। जब 1529 में घाघरा का युद्ध होता है तब वह मुग़लों के खिलाफ महमूद लोदी के साथ, अफगानों के साथ हो लिया और इसमें युद्ध तो नहीं करता लेकिन बाबर को निष्क्रिय रहने का संदेश भिजवाया। इसी समय बाबर ने हुमायूं को इससे सतर्क रहने की सलाह दी थी कि ये आदमी ठीक नहीं है, इससे संभल के रहना। और हुमायूं, हुमायूं ने नहीं चेता और उसका उन्हें परिणाम भुगतना पड़ा। आपने देखा कि पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा के युद्ध में किस प्रकार मुगल सम्राट हुमायूं का sher शाह सूरी से आमना सामना हुआ, जिसमें ये विजयी होता है। तो जब वो विजयी होता है फिर से अफगान साम्राज्य दोबारा स्थापित करता है तो वो शाही उपाधि धारण करता है, शेर शाह सुल्तान आदिल। ये जो हम लेक्चर की बात कर रहे हैं, ये प्लेलिस्ट आप विजिट करें। एंशिएंट हिस्ट्री के सारे लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके हैं, तीन चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं, मेडाइवल के भी हो चुके हैं। ये मेरी कोशिश है कि कम समय में जल्दी से जल्दी आपके लेक्चर्स कंप्लीट कर पाऊँ। तो अपनी जो भी बातें हैं आप कमेंट में शेयर करिए, अच्छा लगेगा, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक किया करिए, इससे हमारा उत्साहवर्धन भी होता है और हमें अच्छा लगता है कि आपको जो हमने ये पढ़ाया वो पसंद आया। हुमायूं द्वारा अपने खोए क्षेत्रों को पुनर्प्राप्ति के क्रम में दोनों का टकराव चलता रहा। देखिए तो 1540 में बिलग्राम कन्नौज के युद्ध में दोनों का आमना सामना हुआ और हुमायूं फिर से हार गए। तो ये तो हमने अपने पिछले लेक्चर में ही देखा था। अब किस प्रकार से इसका राज्याभिषेक होता है थोड़ा उसको पढ़ेंगे और उसके बाद उसके राजनीतिक अभियान है उनको डिस्कस करेंगे, तब देखेंगे कैसे इसका जो वंश है वो पतन की ओर अग्रसर होता है। तो काफ़ी उम्र बीत जाती है, अड़सठ वर्ष की आयु में वह 1540 में दिल्ली की गद्दी पर बैठता है और उत्तर भारत में सूर वंश या कहें द्वितीय अफगान साम्राज्य की स्थापना करता है। राजनीतिक अभियानों की बात करें तो 1541, 42, 43, 44 लगातार इसके भी क्रम देखेंगे, जैसे कि आपने अभी देखे थे बाबर के। तो गखरों से युद्ध इसका 1541 में होता है, मालवा का अभियान ये 1542 में करता है, रायसीन का अभियान 1543 करता है। रायसीन का अभियान थोड़ा इंपॉर्टेंट है। होता क्या है कि जब इसने रायसीन पर आक्रमण किया तो शेरशाह के इस अभियान में उसने धोखे से राजपूत शासक पूरनमल को मार डाला, धोखे से मारा था। और होता क्या है कि इसके बाद वहाँ की स्त्री ने जौहर कर लिया था। तो sher शाह सूरी के चरित्र पर यह कलंक माना जाता है रायसीन का अभियान पंद्रह सौ तिरालीस में।
इसके बाद देखें तो मारवाड़ के शासक मालदेव पर इसने आक्रमण किया था, तो 1544 का मारवाड़ का अभियान इसका प्रसिद्ध है। तो देखेंगे लगातार इनमें वो विजय प्राप्त करता है और अपने आप को एक सुदृढ़ स्थिति में मजबूत करता है। मारवाड़ का अभियान उसके लिए बहुत ही कठिन रहा। राजपूत सरदार थे इसमें जैता और कुंपा, तो इनका नाम पूछा सकता है कि शेरशाह सूरी के किस अभियान में जैता और कुंपा थे। तो मारवाड़ अभियान में पंद्रह सौ चौवालीस में उन्होंने वीरता का प्रदर्शन किया। हालांकि युद्ध में विजय के लिए शेरशाह ने कूटनीति का सहारा लिया और वो विजयी हुआ। अगर इनका अंतिम अभियान देखें तो 1545, तो आपने लगातार देखे जब से ये शासनाधीन शासनारूढ़ हुआ तो 1541 गखर, 1542 मालवा, 1543 रायसीन, 1544 मारवाड़ और 1545 जो अंतिम अभियान होगा कालिंजर का अभियान होगा। ये अंतिम अभियान था। कारण क्या थी कि दरअसल होता क्या है कि एक कथानक है कि शेरशाह ने कीरत सिंह जो कालिंजर का शासक था, उनके यहाँ एक दासी थी, उसको हथियाने के लिए कालिंजर पर आक्रमण किया था। कितना इनमें दम है ये तो कथानक जाने, लेकिन ऐसा वर्णन है कि कीरत ने इसको देने से इनकार कर दिया और वो आक्रमण कर देता है। और जब अभियान हो रहा होता है तो वो गोला बारूद से उड़ा देने की आज्ञा दे देता है किले की दीवार को। और होता क्या है कि जो जो गोला निकलता है इसके तोप से, तो किले की दीवार से टकरा करके पास में एक बारूद का ढेर रखा था, वहाँ जाके गिर गया और गिर गया, उसमें आग लग गई और उसी में शेरशाह सूरी की मृत्यु हो गई बाईस मई पंद्रह सौ पैंतालीस को। तो अपने ही अभियान में वह उसकी मृत्यु हो जाती है। उसकी मृत्यु होना मतलब उसके इस वंश का पतन होना निश्चित हो जाता है, क्योंकि उसके उत्तराधिकारियों में आप देखेंगे तो इसमें जो आगे आएंगे उनका नाम भी यहाँ पर मैं आगे पढ़ूंगा, लेकिन उससे पहले ध्यान देने वाली बात है कि क्या शेरशाह को इन्हीं पांच अभियानों के लिए जाना जाएगा? जी नहीं। शेरशाह का प्रशासन जो है वो उच्चकोटि के शासन व्यवस्था को स्थापित किया था उसने, इसके लिए वो जाना जाता है। अगर साम्राज्य निर्माता और प्रशासक के रूप में देखें तो अकबर का पूर्वगामी माना जाता है। उसने अपनी राजधानी आगरा बनाई थी। तो उसका केंद्रीय शासन कैसा था वो देखते हैं। एक तंत्रात्मक शासन उसने स्थापित किया था, संपूर्ण शक्ति उसके हाथों में केंद्रित थी। उसने कई विभागों की स्थापना की जो कि सल्तनत काल से भी प्रेरित थे, लेकिन उनको भी वो सुदृढ़ रूप से आगे चलाता है, जैसे दीवान वजारत, दीवान आरिजर्ज, दीवान रिसालत, दीवान इंशा, दीवान कजा, दीवान बरीद। इनसे संबंधित है, थोड़ा इनके बारे में जानते हैं। ये विभाग जो है वो कौन कौन से हैं, इनका काम क्या होता था। ठीक है, दीवान वजारत जो है इसके अध्यक्ष वजीर होते थे, आर्थिक मामलों की देखरेख करता था, प्रधानमंत्री के समान इसका पद होता था और मंत्रियों के भी कार्यों को ये देखता था। दीवान आरिज अर्ज, तो इस विभाग के अधिकारी को आरिज मुमालिक कहा जाता था। सैन्य संबंधी कार्य होते थे इसके अंतर्गत, लेकिन ये सैनिकों की भर्ती नहीं करता था क्योंकि शेरशाह सूरी सैनिकों की भर्ती खुद करता था। दीवान रिसालत, तो ये पत्र व्यवहार और धार्मिक विभाग से संबंधित था। दीवान इंशा सामान्य प्रशासन से संबंधित था। इसका कार्य था कि प्रमुख जो सरकारी आदेश हैं उनका पालन करवाए, उनको लिपिबद्ध करे, दीवान इंशा।
दीवान कजा क्या है? तो इसका चूँकि जो प्रमुख अधिकारी था काजी होता था और ये न्याय विभाग था दीवान कजा। दीवान बरीद गुप्तचर विभाग था और इसका अधिकारी था बरीद मुबालिक। तो आपको एक ही स्क्रीनशॉट में यहाँ सारी चीज़ें मिल जा रही हैं आसानी से, इनको आप स्क्रीनशॉट लेकर रिवाइज भी कर सकते हैं। इसके बाद देखें तो जो उसकी प्रशासनिक व्यवस्था थी उसने प्रांतों को सूबे में और सूबे को सरकार यानी कि जिला में विभक्त किया हुआ था। जो तो इसका क्रम क्या हो गया, सबसे जो प्रांत था वो सूबा, फिर सरकार, उसके बाद परगना, फिर ग्राम, ऐसे ये इसकी प्रशासनिक व्यवस्था विभक्त थी। तो जो सरकार था, सरकार यानी कि जिला, इसमें दो अधिकारी होते थे। कौन कौन से? सिकदार इस सिकदारान और दूसरा था मुंसिफ मुंसिफान। तो ये एक कहें सिकदार, एक कहें मुंसिफान। तो सिकदार क्या था? सामान्य प्रशासन का था। मुंसिफान क्या था? तो मुंसिफान जो था इसका काम था न्याय करना। तो ये सरकार यानी कि जिला में दो प्रमुख अधिकारी होते थे। इनकी सहायता के लिए कई परगनों में बटा था और हर परगने परगने में एक सिकदार होता था, एक मुंसिफ होता था, एक फोतदार होता था और दो कारकुन होते थे। तो ये फोतदार और कारकुन क्या है, ये थोड़ा समझने वाली बात है। तो मुंसिफ का कार्य तो न्याय से हो गया, सिकदार का कार्य सामान्य प्रशासन से हो गया, फोतदार था खजांची और जो कारकुन थे वो थे क्लर्क। तो इनके वर्डिंग्स को ले भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे छोटी इकाई जो थी ग्राम और उसका मुखिया होता था प्रधान, ग्राम प्रशासन का, तो गैर सरकारी पदाधिकारी होता था। भू राजस्व व्यवस्था इसकी सर्वप्रमुख विशेषता थी। इसने अपने विश्वसनीय अधिकारी अहमद खां को नियुक्त किया। इसी के निरीक्षण में राज्य की भूमि की वास्तविक माप करवाई गई। इसके लिए उसने गजे सिकंदरी का प्रयोग किया और वो नाप किससे करवाता था तो सन से बनी रस्सी का उपयोग करता था। तो इसने जो किसान थे उनका शोषण न हो इसके लिए पट्टा और कबूलियत व्यवस्था को आरंभ किया। क्या थी ये पट्टा कबूलियत व्यवस्था? तो पट्टा एक राजकीय पत्र होता था जिसमें उपज के क्षेत्र, उत्पादन और भू राजस्व की जानकारी लिखी होती थी, जैसे आजकल खतौनी वगैरह। किसानों से कबूलियत के रूप में सहमति पत्र हासिल कर लिया जाता था। जो इसकी व्यवस्था देखें तो मुख्य रूप से रैयतवाड़ी थी कि किसानों से प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित किया जाए। जो लगान वगैरह था वो नगद अनाज दोनों रूप में होता था, नगद को प्राथमिकता देते थे। तो भूमि की किस्म फसलों के आधार पर जो उत्पादन होता था उसका औसत निकलवाया जाता था और उत्पादन का एक तिहाई भाग लिया जाता था कर के रूप में। हालांकि मुल्तान में एक बटे चार लिया जाता था, थोड़ा वहाँ कम रखा गया था। अगर लगान के अतिरिक्त देखें तो कुछ और भी कर थे, जैसे जरीबाना, महासिलाना वगैरह कर थे। तो जरीबाना क्या था? जरीब से याद रखें सर्वेक्षण शुल्क, जरीब से सर्वेक्षण होता है सर्वे, तो जरीबाना सर्वेक्षण शुल्क। और महासिलाना तो कर संग्रह शुल्क, जो टैक्स कलेक्ट किया जा रहा है तो उसका भी टैक्स लिया पड़ता था महासिलाना। तो जरीबाना था ढाई परसेंट और महासिलाना था पाँच परसेंट। ठीक, गुप्तचर विभाग और डाक व्यवस्था भी बहुत उच्च कोट की थी। सैन्य व्यवस्था देखें तो विशाल सेना का निर्माण किया, स्वयं अपनी सेना का सेनापति था वो, सीधी भर्ती का सिलसिला था, वो खुद ही उसकी भर्ती करता था।
अगर सेना में देखें तो एक लाख पचास हज़ार घुड़सवार, पच्चीस हज़ार पैदल, पाँच हज़ार हाथी, पर्याप्त तोपखाना भी था। पुलिस व्यवस्था के संदर्भ में स्थानीय उत्तरदायित्व का सिद्धांत उसने लागू किया। इसका मतलब ये था कि अधिकारी जिस क्षेत्र में नियुक्त होता था वहाँ की शांति व्यवस्था का उत्तरदायित्व उसी का होता था। तो ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है जो कि आज भी है कि पुलिस व्यवस्था के संदर्भ में स्थानीय उत्तरदायित्व का सिद्धांत शेरशाह सूरी ने लागू किया था। इस कम शासनकाल में ही उसके सार्वजनिक कार्य भी बहुत महत्वपूर्ण है, खासतौर से सड़कों को लेकर के, सड़क और सरायें। तो उसने चार सड़कें बनवाई। एक है जो सड़क आजम जीटी रोड है, जिसको लॉर्ड ऑकलैंड ने फिर से आगे चल के जीटी रोड नाम दिया। सड़क आजम ये कहाँ थी? तो बंगाल से सोनारगांव से शुरू होकर दिल्ली, लाहौर, पंजाब में अटक तक थी ये। दूसरी सड़क आगरा से बुरहानपुर तक, तीसरी आगरा से जोधपुर होती हुई चित्तौड़ तक और चौथी लाहौर से मुल्तान तक। तो चार सड़कों का निर्माण कराया। जीटी रोड को आप जानते ही हैं। इसके अलावा इसने इन मार्गों के किनारे सत्रह सौ सरायें बनवाई, जिसके जहाँ पर पानी, वृक्ष, मस्जिद इनकी व्यवस्था कराई और इन सब की देखभाल जो है सिकदार करता था। तो जो इतिहासकार कानूनगो है ना, इन सरायों को साम्राज्य रूपी शरीर की धमनियाँ कहते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है कि उसका जो सामाजिक कार्य था वो भी बहुत उत्तम कोटि का था। इन्हीं पाँच वर्षों के काल में उसकी मुद्रा व्यवस्था जो है वो देखें तो आज तक उस मुद्रा व्यवस्था का रूप देखने को मिलता है। इसमें क्या था कि उसने जो जितने घिसे पिट्टे अभी तक सिक्के चलते थे उनके अलावा उनके जगह पे शुद्ध चांदी का रुपया चलाया। तो रुपया आज भी चल रहा है, तो कहते हैं ना रुपया सबसे पहले किसने चलाया? शेरशाह सूरी ने। और इस शुद्ध चांदी का रुपया था 180 ग्रेन का। तो ये भी याद रखेंगे कि 180 ग्रेन का शुद्ध चांदी का रुपया था ये। और उसने चलाया एक तांबे का दाम, ये 380 ग्रेन का था। तो दाम का जो था, ये दाम का मतलब तांबे का दाम यहाँ बात होगी ना, तो पूछेगा दाम क्या है, तो दाम जो है सिक्का है, तांबे का सिक्का है, 380 ग्रेन का है, शेरशाह सूरी ने चलाया था। इसके आधे, चौथाई और सोलहवें भाग के भी सिक्के चलाए थे, ठीक है। इस पर क्या किया उसने, अपना नाम, पद, टकसाल का नाम और अरबी न, जो अरबी देवनागरी लिपि है उसमें खुदवाया था। तो अगर देखें तो जो आज ब्रिटिश मुद्रा प्रणाली है, तो स्मिथ ने इसको यहाँ पर इंगित किया है कि यह रुपया वर्तमान ब्रिटिश मुद्रा प्रणाली का आधार है। तो ये उसी का आधार सच में बनता है। अगर इसके शासनकाल में चांदी और रुपए, जो चांदी का रुपया था और तांबे का दाम था, इसका अनुपात देखें तो एक अनुपात चौंसठ था। ये देखा आपका इम्पोर्टेंट है, इसको याद रखेंगे कि शेरशाह सूरी के समय चांदी और तांबे के दाम का जो अनुपात था वो एक अनुपात चौंसठ था। इसके बाद भवन और इमारतें देखें तो उसने बहुत कम समय में ही क्या इन पर भी कोई काम किया है। तो जो हुमायूं का निर्मित दीन पनाह था, जहाँ से वो लड़खड़ा के गिरता है और मर जाता है, वहीं उसी के ध्वंसावशेषों पर दिल्ली में पुराने किले का वो निर्माण करवाता है और पुराने किले में ही किला कोहना नामक मस्जिद का भी निर्माण करवाता है और इसने पश्चिमोत्तर सीमा पर एक रोहतासगढ़ का किला भी बनवाया। शेरशाह द्वारा निर्मित जो सासाराम का मकबरा है, ये पूर्वकालीन स्थापत्य कला की पराकाष्ठा की नवीन शैली का प्रारंभ का द्योतक माना गया है। यहाँ तक कि कनिंघम ने शेरशाह के मकबरे को ताजमहल से भी सुंदर कहा है।
इसके उत्तराधिकारियों में देखेंगे तो उत्तराधिकारियों में छोटा पुत्र जलाल खां शासक बना। इसने इस्लाम शाह की उपाधि धारण की, उसके बाद फिरोज खां बना, उसकी हत्या हो जाती है। तो फिर जो मुबारिज खां उसकी हत्या करते हैं, मुबारिज खां मोहम्मद आदिल शाह की उपाधि धारण करते हैं। इनका नाम महत्वपूर्ण है, क्यों? क्योंकि मुबारिज खां मोहम्मद आदिल खां शाह जो हैं, इन्हीं के प्रधानमंत्री थे हेमू, और ये हेमू वही हैं जिनको 1556 में पानीपत के द्वितीय युद्ध में अकबर ने हराया था। तो यहाँ याद रखेंगे कि हेमू किसके प्रधानमंत्री थे? मोहम्मद आदिल शाह के थे, इन्हीं के वंश से संबंधित थे। ठीक है, तो चूँकि 22 जून 1555 में आपने देखा कि जब हुमायूं वापस आता है सरहिंद के नामक स्थान पर, तो हुमायूं ने दिल्ली के शासक सिकंदर शाह सूरी को पराजित किया, भारत में मुगल सत्ता को पुनर्स्थापित किया। तो जो अगले आते हैं सिकंदर शाह सूरी, उनको पराजित करके हुमायूं फिर से स्थापना अपने शासन की करता है। तो आप देखेंगे कि जिस प्रकार योग्य उत्तराधिकारी न होने की वजह से शेरशाह सूरी का जो है अगले दस वर्षों में ही अफगान साम्राज्य का पतन हो गया। इसके बाद आते हैं अब जो आएगा वो 1556 से 1605 का एक बड़ा लंबा दौर है, अकबर का शासनकाल है। यहाँ से बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, मुगल काल के क्वेश्चन तो अकबर से ही बहुत सारे आते हैं, तो इसको हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, एक्सप्लेन करेंगे अगले लेक्चर में। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।